कंजेनिटल डायाफ्रामिक हर्निया एक जन्मजात खोट यानी कि खामी है, जिसमें बच्चे के डायाफ्राम में एक असामान्य छेद होता है, जिसके कारण पेट के अंग उस छेद में से उसकी छाती में छाले जाते हैं। डायाफ्राम मांसपेशियों से बनी एक बड़ी गुंबद के आकार की शीट है। छाती को पेट से अलग करती है। जब बच्चा सांस लेता है तो डायाफ्राम और पसलियाँ की बाहरी मांसपेशियाँ सिकुड़ जाती है, जिसके कारण छाती की यानी कि वक्षीय गुहा का विस्तार होता है। यह विस्तार छाती के अंदर की हवा के दबाव को कम करता है, जिसके कारण दबाव में बदलाव आता है, जिससे दबाव के साथ हवा फेफड़ों में जाती है। जब बच्चा सांस बाहर निकालता है तब डायाफ्राम विश्राम करता है और पसलियों की आंतरिक मांसपेशियाँ सिकुड़ जाती है, जिसके कारण छाती की यानी कि वक्षीय गुहा का कद कम होता है। ये कम कद छाती के अंदर हवा के दबाव को बढ़ाता है, जिससे हवा दबाव के साथ फेफड़ों से बाहर निकलती है। अज्ञात कारणों से कुछ बच्चों में जन्म से पहले डायाफ्राम पूरी तरह से विकसित नहीं होता है, जिसके कारण छाती और पेट के बीच के क्षेत्र में एक छिद्र रह जाता है। इस छेद के लिए सबसे आम स्थान डायाफ्राम के बाईं ओर पीठ के पास है। बच्चे के पेट के अंग उसके डायाफ्राम के इस छेद में से दबाव के साथ उसके सीने में घुस सकते हैं या हर्निएटेड हो सकते हैं और फेफड़ों को संकुचित कर सकते हैं। नतीजतन फेफड़े पूरी तरह से विकसित नहीं होते हैं, जिससे बच्चे को जन्म के बाद तुरंत ही सांस लेने में उल्लेखनीय कठिनाई होती है। ऑपरेशन से पहले बच्चा पूरे ऑपरेशन के दौरान सोता रहे, उसके लिए सामान्य एनेस्थेसिया यानी कि संज्ञाहरण दिया जाएगा। जन्म के बाद तुरंत ही ब्रीथिंग ट्यूब यानी कि कृत्रिम श्वसन नली बच्चे के नाक या मुँह के माध्यम से और उसके गले में नीचे डाली जाती है। वही नली ऑपरेशन के दौरान बच्चे की सांस लेने में मदद करती रहेगी। आमतौर पर सर्जन बाईं पसली के नीचे एक चीरा करेंगे। उसके बाद सर्जन सावधानीपूर्वक पेट के अंगों को छाती में वापस पेट के उनकी सामान्य स्थिति में ले जाएँगे। यदि डायाफ्राम में जो छेद है वो छोटा है तो उसे केवल टांके लेकर बंद किया जाएगा। यदि ये छेद बहुत बड़ा है या इसे बंद करने के लिए पर्याप्त मांसपेशियाँ नहीं है तो उस पर एक पेच लगाकर उसे सीकर छेद को बंद कर दिया जाएगा। आखिरकार चीरे को पिघल जाए वैसे टांके लेकर या क्लोजर टैप ड्रेसिंग के साथ बंद किया जाएगा। ऑपरेशन के बाद शिशु के स्वास्थ्य की निगरानी के लिए उसे नियोनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट यानी नवजात शिशु की गहन चिकित्सा के लिए इकाई में ले आ जाएगा। एक यांत्रिक वेंटिलेटर मशीन यानी कि श्वसन में मदद करने के लिए मशीन बच्चे को कुछ दिनों के लिए या कई हफ्तों तक सांस लेने में मदद करेगी। उसे दर्द की दवाई दी जाएगी। बच्चे को आईवी यानी कि इंट्रावेनस के द्वारा एंटीबायोटिक्स देना जारी रखा जा सकता है।
बच्चे के फेफड़े के कद और उसकी चिकित्सा की स्थिति के आधार पर अस्पताल में उसका रहना कुछ सप्ताह या महीनों के लिए हो सकता है। यदि एक पेच का उपयोग किया जाता है तो बच्चे के विकास पर बारीकी से निगरानी करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि ये पेच बढ़ता नहीं है और वो छेद से दूर खींचना शुरू कर सकता है।